हेलो दोस्तों, कैसे हैं सब? मेरा नाम है हिमांशु और मैं स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने चैनल COMIC WORLD पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं TULSI COMICS में तौसी सीरीज की अगली कॉमिक्स तौसी और KAALIYA SHAITAN का दूसरा और अंतिम भाग। ये आप क्या कह रहे हैं नाग बाबा? तौसी का पुत्र तौसी से कहीं ज्यादा प्रलयंकारी और बलवान होगा। हमारी दूरदर्शी आंखें देख रही हैं तौसी के दुश्मनों को, जो इस समय आग गड़ाकर तौसी के पुत्र के नामकरण संस्कार के जश्न के इंतजार कर रहे हैं। हम तौसी के शत्रुओं को रसातल में मिला देंगे। उन्हें रसातल में मिलाना इतना आसान ना होगा, कुछ भी हो सकता है और हमें लग रहा है इस बार अनर्थ अवश्य होगा। आप जैसा व्यक्ति इतना भयभीत है नाग बाबा, तो तौसी का धरती लोक से वापस पाताल लोक पहुंचना बहुत जरूरी है। अब तुम जाओ और उसका ध्यान रखो। जोगिया नाग पृथ्वी लोक पर वापस लौट आया नाग दसवीं पर। जोगिया नाग देवता, आज नाग दसवीं है और आज मेरी तपस्या को ग्यारह वर्ष पूरे होंगे। मुझे विश्वास है कि इस बार मैं खाली नहीं जाऊंगा। कालिया के चेले जोगिया की परिधि में कदम रख चुके थे। यह शैतान चौकड़ी अवश्य मुझे पकड़ने आ रही है, किंतु आज तो मुझे चंडोक को दर्शन देने बाम्बी से बाहर निकलना ही पड़ेगा और उसकी मन्नत पूरी करने के बाद ही मैं बाम्बी में घुस सकता हूँ। नाग देवता, तेरा भक्त तुझे पुकार रहा है। हे चंडोक, मैं तेरी तपस्या से प्रसन्न प्रसन्न हुआ। बोल, तू क्या मांगता है? मुझे कालिया की मौत चाहिए जोगिया देवता। सपेरे कालिया का खात्मा मेरे जीवन का उद्देश्य है। तथास्तु, कालिया मारा जाएगा। अब देखता हूं कालिया को कौन बचा पाता है। चंडोक के जाते ही कालिया के सपेरों ने अपना काम शुरू कर दिया। पी मंत्र पकड़, मंत्र फेंको। तू जोगिया की बाम्बी पर घेरा बांध दे ताकि वापस ना जा सके। वह जंगल में तेजी से बढ़ रहा है, चलो पीछा करो। एक और नाग बाम्बी से निकल निकलता हुआ जो जोगिया के रूप में तौसी था। पकड़ लो जोगिया को। पकड़कर कालिया के पास ले गए। हमने जोगिया पकड़ लिया सरदार। जोगिया इतनी आसानी से पकड़ा गया, ये मेरे लिए अचंभे की बात है। पेश करो हमारे सामने। हमने इसे पिटारी में मंत्रों से बांधकर सुसुप्त कर दिया है ताकि ये किसी पर आक्रमण करने की कोशिश ना करे। पिटारा खोलो। कालिया के सामने आने के बाद हर सांप उसका गुलाम होता है। ये देखिए, मंत्र काटो और इसे जगाओ। छू है तो मणिधारी पर इसकी पहचान करना जरूरी है। मैं इससे अभी अभी सब पूछ लेता हूं कि वह जोगिया ही है या कोई और। कालिया मंत्र छोड़ने लगा। ओम करण कम जूम चाम चूम हर हर सूम साम।
नाग परिचय मंत्र के सामने तौसी अपनी वास्तविकता छिपा नहीं सकता था। है, ये तो कोई इच्छाधारी है। इच्छाधारी मेरी मुट्ठी में इससे बड़ी दौलत क्या मिलेगी? हे इच्छाधारी, बता तू कौन है और कहाँ से आया है? मैं पाताल लोक से आया हूँ। पाताल से पृथ्वी पर अवतरित होने का कारण तुम्हारे प्राणों को परलोक पहुँचाने आया हूँ। कौन हो तुम? तौसी। अरे मूर्ख, इच्छाधारी कालिया के सामने हर सांप बेबस होता है। देख, तू अभी मेरी बंसी पर नाचेगा। मैं कोई साधारण इच्छाधारी नहीं हूँ, न कालिया, तू सर्व जाति का शैतान है। इनका जहर बेचता है। अब तुझे कोई नहीं बचा सकता। सावधान! ठाक ठाक! पकड़ लो इसे। टाक टाक! ऐ सांपो, जाओ तुम आज़ाद हो। तौसी के सामने इस तरह का कोई साधारण मंत्र काम नहीं करता। मैं पृथ्वी पर कालिया के बोझ से तुम्हें मुक्त करने आया हूँ। अब बोल कालिया, ना अब यहाँ तेरा कोई सांप है, ना तेरे चमचे। अब मैं तेरे जिस्म में अपना जहर उतार कर यहाँ से चला जाऊँगा। है, ये क्या? इसके सीने में तो नाककंठ है। हा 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 हा। क्यों? अब डसता क्यों नहीं? इस नागकंठ नामक रुद्राक्ष को मैं कैलाश पर्वत के उस वृक्ष से लाया हूँ, जहाँ महादेव विश्राम करते हैं। तू नागकंठ रुद्राक्ष धारण करने वाले को डसेगा, तू तू पिघल कर पानी हो जाएगा। रही तेरी लात घूसों और दूसरे प्रहारों की बात, उसका मेरे शरीर पर कोई असर नहीं पड़ता। तेरे पास कोई और शस्त्र है तो वो भी चला के देख ले। इच्छाधारी, मेरे पास हर शस्त्र का जवाब होगा। जब तक इसके कंठ में ये रुद्राक्ष से मार पाना संभव नहीं। अब मैं तुझे सबक सिखाता हूँ, तू मेरी बीन पर नाचेगा। कालू सब देख रहा था। ये तौसी को बीन पर मंत्र मुग्ध कर रहा है। इच्छाधारी मंत्र बीन के सुरों पर निकल रहा है। तौसी इस धुन पर सम्मोहित हो जाएगा। इससे पहले मुझे कुछ करना होगा। मैं ऐसा व्यू चलाता हूँ कि जो मैं कहूँ उस पर यह विश्वास करे। इसके गले में पड़ा नागकंठ रुद्राक्ष तभी उतर सकता है जब ये खुद उतार कर दे। पहले उसका ध्यान भंग करने के लिए सुंदरी का रूप धरता हूँ। कालू ने एक सुंदर नारी का रूप धारण किया। है है सुंदरी, तुम कौन हो? मैं स्वर्गलोक की अप्सरा रंभा हूँ और तुम्हारी शक्तियों पर मोहित हूँ। क्या तुम मुझसे विवाह करोगी? स्वर्गलोक की अप्सरा, मेरे तो भाग ही खुल गए। ऐ रंभा, तुम्हें मेरी पत्नी बनना स्वीकार है, परंतु मेरी एक शर्त है। वह क्या? मैं इस इच्छाधारी नाग तौसी को अपने हाथों खत्म करना चाहती हूँ। इसने मुझे पिछले जन्म में बहुत कष्ट पहुंचाया था। अरे क्यों नहीं, ये तो वैसे भी मेरा शत्रु है।
वैसे भी मेरा शत्रु है, मैं खुद इसे मार डालता हूँ। लेकिन बिना नागकंठ की सहायता से मैं इसे नहीं मार सकती। ओ, समझा, ये लो नागकंठ और खत्म कर दो इसे। जैसे ही कालिया ने नागकंठ कालू को दिया, कालू गायब हो गया। है, रंबा कहाँ चली गई? पाताल में मेरे दरबार में पहुँच चुकी होगी अब तक। ओह, ये धोखा। कालिया, अब तू प्राण तक त्यागने के लिए तैयार हो जा। तू क्या समझता है? नागकंठ के निकल जाने से मेरी शक्ति समाप्त हो गई है? अभी तो मेरा शरीर फौलाद का है। ठाक! टाक! और मैं बरसों से सांपों का खून पीता रहा हूँ। ओह, ये तो सचमुच फौलाद का बना है। पृथ्वी लोक का कोई ऐसा सांप नहीं जो कालिया का गुलाम ना हो। ऐसा हो चले आओ मेरी पीन की लय पर। आज नाग दसवीं है, सब चले आओ। इस पाताल की इच्छाधारी को खत्म कर डालो। जब तक ये सांपों से लड़ता रहेगा, तब तक मुझे नाग मंदिर के गर्भ जून में शरण ले लेनी चाहिए। कालिया भाग निकला। तौसी ने मक्खी का रूप धारण किया और कालिया के सिर पर जा बैठा। नाग मंदिर के गर्भ जून में अगर कोई सपेरा शरण ले ले तो कोई सांप उसे नहीं डस सकता। तौसी के मंत्रोच्चारण से असंख्य सांप चारों तरफ़ से आने लगे। ओम नमः शिवाय। ऐ सांपो, पृथ्वी लोक के समस्त सांपों, अपने बिलों से बाहर आ जाओ। मैं सर्वश्रेष्ठ इच्छाधारी नाग तौसी तो मैं आज्ञा देता हूँ कि कालिया को बाँध दो। सांपो इसे पेड़ पर उल्टा लटका दो। कालिया को उल्टा लटका दिया गया। ये मेरे वही गुलाम ये तेरे वही गुलाम साहब है जो तेरा कहा मानते थे, परंतु अब तेरे पर नागकंठ नहीं है, इसलिए ये तेरी गुलामी से मुक्त हो चुके। ऐ तौसी, मुझे क्षमा कर दे। तुझे माफ़ करने के लिए मुझे मच्छर रूप धरकर तेरे शरीर में प्रवेश करना होगा। तौसी ने मच्छर रूप धारण किया और कालिया के मुँह में प्रवेश किया। कालिया की उसी समय अपने पेट में ऐठन हुई, जबकि तौसी ने अजगर का रूप धरकर आकार बढ़ाना शुरू कर दिया। हा, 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 हा। देख मैं तेरे मुँह से बाहर आ रहा हूँ, तेरे शरीर के चीथड़े उड़ाते हुए। जैसे इसने सांपों के पुजारी मंडोक को मारा था, उससे भी कहीं अधिक कष्टदायक मौत मारा है मैंने। इसके शरीर की आंतें और तिल बाहर खींच लिया। हे महानाग तौसी, पृथ्वी लोक के सभी सांप आपको नमन करते हैं। आपने मेरी लाज रख ली और एक शैतान को समाप्त कर दिया। समाप्त। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं तौसी सीरीज़ की अगली कॉमिक्स तौसी और जादूगर मुंडा में। तब तक के लिए धन्यवाद।